नमस्कार दोस्तों, AmritKripa Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र और हम बात करेंगे school lecturer first grade exam का जो फर्स्ट पेपर है उसमें मैथ्स और रीजनिंग का जो syllabus है उसके बारे में। साथियों, अपने जो फर्स्ट ग्रेड का फर्स्ट पेपर का जो syllabus है उसमें मैथ्स और रीजनिंग के चार पार्ट अपने syllabus में दिए गए हैं। पहला है मेंटल एबिलिटी टेस्ट, मानसिक योग्यता परीक्षण। दूसरा है स्टेटिस्टिक, सांख्यिकी, और जो तीसरा पार्ट दिया गया है वो मैथमेटिक्स सेकेंडरी लेवल की जो माध्यमिक स्तर की गणित है वो, और चौथा पार्ट है मेंसुरेशन क्षेत्रमिति का। इस प्रकार ये चार पार्ट अपने syllabus में दिए गए हैं। फर्स्ट पेपर के अंदर मैथ्स और रीजनिंग के दस क्वेश्चन औसतन हर बार यहाँ से पूछे जा रहे हैं। जो पहले के पेपर लगे हैं, पिछली कई भर्तियों में यही syllabus मैथ्स और रीजनिंग का रहा है, तो उन पेपरों में जो मैथ्स और रीजनिंग के जो क्वेश्चन आए हैं लगभग दस क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। दस में भी हम देखते हैं तो मेंटल एबिलिटी टेस्ट है उससे तीन क्वेश्चन हर बार औसतन पूछे जा रहे हैं। जो दूसरा सांख्यिकी का पार्ट है वहाँ से भी दो क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा रहे हैं, और जो तीसरा पार्ट है सेकेंडरी लेवल के मैथमेटिक्स उससे तीन क्वेश्चन पेपर में आ रहे हैं। मेंसुरेशन क्षेत्रमिति से हर बार दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इस प्रकार हम देखते हैं तो तीन क्वेश्चन है वो रीजनिंग से और सात क्वेश्चन है वो मैथमेटिक्स वाले पार्ट से पूछे जा रहे हैं। टोटल दस क्वेश्चन बीस मार्क्स के दस क्वेश्चन अपने रीजनिंग और मैथ से आ रहे हैं। अब इसके syllabus के बारे में हम देखते हैं तो मैथ्स के जो तीन पार्ट दिए गए हैं ये ये अपने syllabus में पहला पार्ट हम देखते हैं सांख्यिकी। सांख्यिकी के अंदर चार बिंदु अपने syllabus में दिए गए हैं। पहला बिंदु आंकड़ों का संग्रह, कलेक्शन ऑफ डाटा। दूसरा आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। तीसरा है आंकड़ों का आलेखीय निरूपण, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। और जो चौथा बिंदु दिया गया है सांख्यिकी के अंदर केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, जिसके अंदर तीन माप अपने को पढ़ने हैं, माध्य, माध्यक और बहुलक, मीन, मीडियन और मोड। इस प्रकार सांख्यिकी के हम ये चार बिंदु जो दिए गए हैं इनको हम पढ़ेंगे।
पहले सांख्यिकी के अंदर न्यूमेरिकल क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते थे, आजकल न्यूमेरिकल के साथ साथ थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो यहाँ से इन पहले तीन बिंदु से बनते हैं वो भी पूछे जा रहे हैं। तो हम न्यूमेरिकल और जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है वो सब, उन सब का अध्ययन करेंगे। जो अगला पार्ट अपने सिलेबस में दिया गया है सेकेंडरी लेवल के मैथमेटिक्स, वहाँ हम देखें तो सात बिंदु इसके अंदर दिए गए हैं। पहला बिंदु में natural, rational, irrational, real number and their decimal expansion. जो प्राकृत संख्या है, परिमेय संख्याएं हैं, अपरिमेय संख्याएं हैं, वास्तविक संख्याएं और उनका दशमलव प्रसार। जो दूसरा अपने सिलेबस में दिया गया इसमें point operation on real numbers, वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएं। और जो तीसरा बिंदु दिया गया है law of exponents for real numbers, वास्तविक संख्याओं के लिए घातांक नियम। इस प्रकार ये पहले तीन बिंदु हैं वो कहाँ से आ रहे हैं? नंबर सिस्टम से, संख्या पद्धति से पूछे गए हैं। ये तीन जो पहले बिंदु ये नंबर सिस्टम से अपने सिलेबस में दिए गए हैं। आगे हम देखते हैं तो जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल्स, बहुपदों के शून्यांक। उससे अगला relationship between zeros and coefficient of a polynomials, बहुपद के शून्यांकों एवं गुणांकों में संबंध अपने सिलेबस में दिया गया है। उससे अगला डिवीजन एल्गोरिथम फॉर पॉलिनोमियल्स, बहुपदों के लिए विभाजन प्रमेय का। तो ये जो अगले तीनों जो बिंदु हैं वो पॉलिनोमियल से संबंधित हैं जो हम पढ़ेंगे। और जो लास्ट वाला टॉपिक है algebraic method of solution of pair of linear equation in two variables, दो चरों वाले रैखिक समीकरण का बीजगणितीय हल। तो इस प्रकार ये सात जो बिंदु दिए गए हैं ये हम विस्तार से इनको पढ़ेंगे। अगला जो अपने सिलेबस में पार्ट दिया गया है मैथ्स का, मेंसुरेशन क्षेत्रमिति। क्षेत्रमिति के अंदर ये तीन बिंदु अपने सिलेबस में दिए गए हैं। पहला है surface area of cuboid, cube, right circular cylinder, right circular cone and sphere. घन, घनाभ, बेलन, शंकु और गोला, ये जो पांच ठोस आकृतियां हैं इनका पृष्ठीय क्षेत्रफल। दूसरा बिंदु दिया गया है volume of cuboid, cylinder, right circular cone and sphere. घनाभ, बेलन, शंकु और गोला, उसका आयतन है वो अपने दिया गया है। और जो इसमें लास्ट है surface area and volume of a combination of solids, ठोसों के संयोजन से जो आकृति बनती है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। और जो लास्ट वाला है conversion of solid from shape to another, एक ठोस आकृति को दूसरी ठोस आकृति में ढाल दें तो उसका, उसकी रेडियस क्या होगी, उसका वॉल्यूम क्या होगा, उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, ये अपने सिलेबस में दिया गया है। कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड, यानी मान लो एक बेलन है, उसके दोनों तरफ अर्धगोले लगा दिए तो इस प्रकार जो आकृति बना उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन क्या होगा, ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। तो इस प्रकार मेंसुरेशन क्षेत्रमिति में ये तीन बिंदु अपने सिलेबस में दिए गए हैं। तो ये अपने मैथ्स का जो सिलेबस है वो है। दोस्तों हम बिल्कुल बेसिक्स कॉन्सेप्ट को लेकर चलेंगे कि कहीं चाहे वो किसी भी स्ट्रीम का हो, मैथ्स का हो, साइंस का हो, आर्ट्स का हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे। उसके अलावा अपनी जो क्लास होगी वो एग्जाम ओरिएंटेड क्लास होगी, बिल्कुल सिलेबस पर आधारित।